नमस्कार किसान भाइयों, आपका अपना ही चैनल Village Kisan में आप सभी का स्वागत है। एक बार लगाए पाँच सालों तक कमाएँ। जी हाँ, आज मैं बात करने वाला हूँ किसान भाइयों परवल की खेती के ऊपर। परवल की खेती किस प्रकार से किया जाता है, किस समय में किया जाता है और किन-किन बातों के ध्यान रखना पड़ता है। परवल में जो रोग लग जाता है उसको किस प्रकार से निदान आप करेंगे कि देखेंगे कि परवल का खेती करते समय जो परवल होता है वो सर करके पीला होने लगता है और पूरे बर्बाद नहीं होता है, छोटे-छोटे से परवल हो करके पीला होकर के झड़ के गिरने लगता है, या इस प्रकार से जो देख रहे हैं पीला पीला परवल इस प्रकार से होने लगता है बड़ा हो जाने के बाद भी। और भी बहुत सारे ऐसे परवल मैं आपको दिखा रहा हूँ जो कि छोटे-छोटे ही होते हैं और पीला होकर के गिर जाते हैं, छोटे में ही पीला होने लगते हैं। यहाँ पर जो देख रहे हैं कि एक यहाँ है और इस प्रकार से एक यहाँ पर भी है, तो इस प्रकार से पीला होकर के गिरने लगता है। तो इसमें कौन सा रोग पकड़ा होता है और क्यों पकड़ा होता है और इसे निदान किस प्रकार से आप करेंगे, वो सारे कुछ इस video में आप देखेंगे। channel पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ channel को subscribe करके video को लाइक ज़रूर करें। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। किसान भाइयों, सबसे पहले बात करते हैं कि जो एक खेती होता है वो परवल के वो कब किया जाता है। तो इसके खेती करने के लिए जो टाइम होता है वो अगस्त से लेकर के नवंबर जो होता है, नवंबर के जो महीना होता है, अगस्त से लेकर के नवंबर तक इसका खेती किया जाता है। और इसको किस मिट्टी में किया जाता है, तो इंडिया के सभी मिट्टी में लगभग, चाहे बलुई दोमट मिट्टी हो या बलुई मिट्टी है या चिकनी मिट्टी हो या चिकनी दोमट मिट्टी हो, काली मिट्टी हो, लाल मिट्टी हो, पीली मिट्टी हो, हर प्रकार के मिट्टी में परवल की खेती किया जा सकता है, आप कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि अगस्त से लेकर के नवंबर के बीच में इसका खेती करते हैं तो इतना लंबा समय क्यों हो, क्यों-, क्योंकि जिस समय आप अगस्त में इसका पौधा लगाते हैं उसका जो फ्लावरिंग और हार्वेस्टिंग होता है वो थोड़ा पहले ही होने लगता है। जैसे मार्च के बाद जैसे कि इसका हार्वेस्टिंग स्टार्ट होता है तो जो पहला वीक होता है उसमें अगस्त में जो लगाए होते हैं उसका आना स्टार्ट होता है। जो नवंबर में भी लगाए रहते हैं उसका भी हो जाता है, क्योंकि उस समय नवंबर में जो लगाए रहते हैं उस समय उसका पौधा जो होता है वो बहुत छोटा होता है, तो हार्वेस्टिंग उससे थोड़ा कम होता है। इसलिए अगस्त और नवंबर के बीच में जो सितंबर के महीना आता है उस महीना इसका अगर पौधा अगर, अगर आप लगाते हैं तो ज़्यादा अच्छा होता है, क्योंकि उस समय बारिश का जो टाइमिंग होता है वो नहीं होता है, बारिश उस समय उस महीने में थोड़ा कम होता है, तो उस समय लगा सकते हैं तो आपका फसल के ऊपर भी ज़्यादा क्षति नहीं पहुंचेगी और फसल भी ग्रो ज़्यादा करेगा, विकास बहुत ही अच्छा से कर लेता है। सितंबर में लगाते हैं तो अगस्त से लेकर के नवंबर के बीच में इसका खेती आप कर सकते हैं और कभी भी लगा सकते हैं, अगस्त से लेकर के नवंबर तक खेती कर सकते हैं, लेकिन सितंबर में सितंबर में करते हैं खेती तो थोड़ा ज़्यादा फ़ायदा आपको मिल सकती है। तो ऐसे करके आप अब सितंबर में लगा सकते हैं पौधे।
और बात करते हैं कि इसका पीएच लेवल जो है वो कितना होना चाहिए। तो पीएच लेवल जो होता है इसका साढ़े छः से लेकर के सात जो होता है पीएच लेवल इसका अच्छा माना जाता है। बात करते हैं अगर प्रति एकड़ के हिसाब से करते हैं, करने के इसका दो विधि, एक तो मचान विधि से जो ये देख रहे हैं कि इस प्रकार से मचान विधि से कर सकते हैं, और दूसरा विधि जो होता है जो कि खेतों में करते हैं उस विधि से कर सकते हैं। तो खेतों में आप करेंगे तो खेतों में देख ले कि अगर मचान लगा रहे हैं तो खेतों में भी लगा सकते हैं, बट एक बार जो आप इसका खेती कर देते हैं तो पाँच साल तक जो Parwal है वो आप आराम से ले सकते हैं। तो मचान अगर रहता है तो उस समय तक ज़्यादा लंबा टाइम तक आप इससे खेती ले सकते हैं। अगर खेतों में करते हैं तो खेत में जो बारिश के समय आता है, जब पानी का भराव हो जाता है उसमें, तो ज़्यादा दिन तक खेती आप नहीं ले सकते हैं। इसलिए मचान विधि से या जो खंभा होता है उस हिसाब से, खंभा के हिसाब से जो उसमें वायर लगाता है, तार लगा करके खींच करके जो खेती करते हैं, जैसे वर्टिकल खेती करते हैं, उस प्रकार से भी आप कर सकते हैं। या आप चाहते हैं कि खेत में करें तो खेत में भी कर सकते हैं। उसको मल्चिंग देना पड़ता है, क्योंकि उस समय जो होता है Parwal को लगाने के बाद में जो नीचे घास न उगने के लिए या पुआल हो या किसी और भी राई सरसों का जो जो तना होता है सूख जाने के बाद उसको मल्चिंग कर दे ताकि उसके ऊपर चढ़ करके Parwal अच्छे से फलन हो सके। तो इसलिए उसको मल्चिंग करना ज़रूरी होता है। अगर मचान विधि से करते हैं तो मल्चिंग करना नहीं पड़ता है, बहुत ही लंबा टाइम तक पाँच साल तक इससे आप जो उपज होता है वो ले सकते हैं। तो जैसे कि इसका कुछ वैरायटियाँ हैं जो कि मैं अभी नाम बताने जा रहा हूँ, उस वैरायटी का खेती आप कर कर के आराम से लगा सकते हैं। जैसे कि ये Parwal के वैरायटी है, जैसे राजेंद्र Parwal वन, राजेंद्र Parwal टू, स्वर्ण अलौकिक, निमिया, स्वर्ण रेखा, ये सब जो है Parwal की वैरायटी है जो कि उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल साइड, मध्य प्रदेश के साइड में इसका वैरायटी का, इसी वैरायटी का खेती ज़्यादातर किया जाता है। अगर आपके उधर जैसे राजस्थान हो गया या छत्तीसगढ़ साइड हो गया या क्या कहते हैं इधर महाराष्ट्र साइड हो गया, इस सब में खेती करना चाहते हैं तो एक बार ट्राई करके ज़रूर इस वैरायटी को देखें। खेती अगर अच्छा से होता है तो कमेंट करके ज़रूर हमें बताएंगे, क्योंकि ये वैरायटी है सब जो मैं बताया हूँ ये सारे वैरायटी जो है ऑल ओवर इंडिया में कहीं भी लगाते हैं तो इसका खेती ज़्यादा होता है, बहुत ही उपज के साथ आप ले सकते हैं, बहुत ही अच्छा वैरायटी है, तो इसका वैरायटी की खेती आप कर सकते हैं। फिर बात करते हैं कि अगर खेतों में आप इसका खेती करना चाहते हैं तो वो किस प्रकार से कर सकते हैं। तो सड़ा हुआ गोबर के जो खाद होता है एक एकड़ में चार से पाँच टिलारी दे करके खेतों में और रोटावेटर से गहरी जुताई इस प्रकार से करवाए और उस गोबर के खाद को पूरे इस जो मिट्टी होता है इस मिट्टी में मिक्स करके और फिर समतल कर दे। उसके बाद जो होता है उसमें डीएपी जो होता है एक बोरी दे, सिंगल सुपर फास्फेट जो होता है एक बोरी और पोटास एक बोरी दे करके पूरे मिट्टी में मिला दे। तब उसके बाद जो होता है पौधरोपण करे। पौध जो होता है इसका वो झाड़ूनामा होता है उसको, तो जो झाड़ होता है उसी को लगाया जाता है, जो बेल होता है उसको लपेट करके गोला बना करके, तो या तो आप दोनों साइड से मुंह पर मिट्टी रख सकते हैं या नहीं तो दोनों साइड से जो लत्तर होता है उसको एक फीट के आसपास तक जो होता है उसको चार पांच भत्ता लपेट करके और बीच में मिट्टी डाल दे और दोनों साइड से खुला छोड़ दे। उसके बाद देखेंगे कि ये धीरे धीरे पनपने लगता है और पनप करके ऊपर आ जाता है। तो इस विधि से जो होता है आप खेतों में कर सकते हैं। और खेतों में भी करने के बाद जो होता है मार्च से इसमें फ्लावरिंग आना स्टार्ट होता है। तो ये गर्मी सीज़न का जो ये फ्रूट है, जो फल है, वो गर्मी सीज़न का है। तो गर्मी के जब तक ये इस पर लगी रहती है तब तक ये फ्रूटिंग आते रहता है। मान लीजिए कि मार्च से लेकर के अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर तक इसका खेती जो है, जब इसमें ठंडी ज़्यादा पड़ने लगता है, जब इसमें पाले ज़्यादा पड़ने लगता है, तब ये फल देना बंद कर देती है। तो दो से तीन महीना तक ये फल देना बंद कर देती है। जैसे कि नवंबर, दिसंबर, जनवरी तक ये बंद रहता है। उसके बाद ये फिर जो होता है फ्रूटिंग स्टार्ट कर देती है। तो इस प्रकार से जो होता है इसका खेती होता है। और खेतों में लगाने के जो विधि होता है वो पौध से पौध के जो दूरी होता है वो छः फीट रख करके लगाए और जो लाइन से लाइन की दूरी होता है वो नौ फीट पर लगाए, या पौध से पौध की दूरी आठ फीट पर लगाए और लाइन से लाइन की दूरी भी आठ फीट पर। इस प्रकार से जो होता है वो आप खेतों में, अपने खेतों में जो Parwal होता है उसका बेल लगा सकते हैं। अगर आप जिस प्रकार से देख रहे हैं कि अगर मचान बना करके करते हैं, इस प्रकार से झांखा लगा करके अगर आप करते हैं खेती, तो जो इसमें देखें कि कैपेसिटी जितना आपके ज़मीन के ऊपर रखने का जितना कैपेसिटी आप दे सकते हैं आप अपने मचान के ऊपर, जो ये बेड बनाए होते हैं इस बेड के ऊपर, उस हिसाब से देखें कि यहाँ पर आठ फीट के दूरी पर जो होता है एक बेल लगाए और ऐसे कर करके हर आठ फीट के दूरी पर दोनों साइड से बेल लगा करके इसके ऊपर आप चढ़ा सकते हैं। वैसे जो ये मचान देख रहे हैं, इस मचान के ऊपर जो है एक ही बेल जो है वो झाड़ीनामा वो चढ़ा हुआ है। मतलब कि जहाँ से इसका जो बेस होता है, जहाँ पर ये लगाया गया हुआ है, मैं आपको अभी दिखा रहा हूँ, जहाँ पर इसका जड़ होता है वहाँ पर एक ही जगह पर जो लत्तर था वो लगाया हुआ था। तो लत्तर के तीन चार बार करके लपेट करके उसको एक ही जगह पर लगाया गया हुआ था, जो मैं आपको इधर दिखा रहा हूँ कि देख रहे हैं यहाँ पे लगाया गया हुआ था। और देख रहे हैं कि उसके बाद जो देख रहे हैं यहाँ से जो उसके बाद जो बेल स्टार्ट हुआ था, जो उस समय देखेंगे कि बेल जब स्टार्ट हुआ तो उसके बाद आगे के तरफ जैसे जैसे बढ़ता गया वो और ब्रांचेस उसमें से निकलता चला गया, जितने भी शाखाएं और ऊपर निकला उसको सभी को मैं लेकर के ऊपर कर दिया हूँ। और ये जो देख रहे हैं इसका जड़ है मेन जड़, जो यहाँ से लेकर के और ऊपर इस मचान पर तक चढ़ा हुआ है, जो कि आप देख सकते हैं इस साइड से। और ये पूरे मचान पर यहाँ से लेकर के यहाँ तक देख रहे हैं कि एक ही पौधा जो है वो चढ़ा हुआ है। और इसको मैं पाँच साल तक फल लेने वाला हूँ। इससे जो फ्रूट है, इसमें जो सब्जियाँ है Parwal, वो पाँच साल तक लूँगा। इसलिए ये मचान का जो बेस है वो मजबूत बनाया हूँ। जो भी इसमें बांस और बम्बू लगा हुआ है वो बिल्कुल टाइट टाइट दिया हूँ। और देख रहे हैं कि कितने सारे इसमें फ्लावरिंग हुआ है और बहुत सारे जो इसमें है वो फ्रूट निकल करके जो फल है Parwal वो आए हुआ है। और देख सकते हैं इस प्रकार से जो Parwal सब है वो निकले हुआ है। तो सभी जो है इसमें Parwal जो वो थोड़े छोटे से बड़ा होने लगा है। और देख रहे हैं कि अभी का टाइम वो ठीक ठाक चल रहा है, क्योंकि ये पहला तुराई इसका है और बहुत सारे जो है इस पर Parwal लग चुका है। बहुत से इसमें ऐसे Parwal भी है जो पीला होकर के देख रहे हैं कि इस प्रकार से पीला हो हो करके और इसमें जो होता है कि कीट पकड़ लेता है, उसके बाद ये सूखने लगता है। या छोटे से ही जो बतिया होता है, जो बेबी Parwal होता है, उसमें थोड़ा सा देखेंगे कि थोड़ा सा बड़ा हो जाता है, उसके बाद वो झड़ करके गिरने लगता है, जो कि यहाँ पर है, ये देख सकते हैं। मैं इसको अभी निकाल रहा हूँ। इस प्रकार से जो देख रहे हैं कि Parwal पीला होकर के सूखने के बाद गिर जाता है या बड़ा होने लगता है, उस समय जब उसको ग्रो करने का टाइम होता है तो ग्रो नहीं कर करके वो पीला होने लगता है। बात उसमें इस प्रकार हुआ रहता है कि जो इसमें मच्छर होता है, फ्रूट फ्लाई जो होता है, वो अपने जो पीछे से जो चोंच होता है उसको इसमें चुभो देता है और इसमें जो होता है लार्वा छोड़ देता है। उसके वजह से जो देख रहे हैं कि ये पौधे जो होता है, पौधे का जो फल होता है वो पीला होने लगता है। पहले ब्लू धब्बा सा पीला धब्बा हल्का हल्का बनने लगता है, फिर धीरे धीरे देखेंगे दो से चारों दिन में, दो से चार दिनों में सारे जो होता है फ्रूट वो आपका पीला हो जाएगा और फिर वो सड़ जाएगा, सड़ करके वो गिर जाता है। तो उसके लिए आप दवा का स्प्रे कर सकते हैं। इंडोफिल एम पैंतालीस दो के जी, दो के जी मात्रा इसका दवा के लिए और एक हज़ार लीटर पानी में मिक्स करके और इसका छिड़काव करें। ये एक एकड़ का आंकड़ा है। अगर आपके खेतों में है, खेतों में कर सकते हैं। अगर आप मचान पे बनाए हुए हैं तो उस पर भी इसका स्प्रे कर सकते हैं। तो मचान पर जो होता है देख ले कि आपके कितना एरिया में है, उस एरिया के हिसाब से आप स्प्रे जो होता है एक एकड़ के दर के हिसाब से जो इसका स्प्रे होता है, जितना ज़मीन होता है, जितने ज़मीन के ऊपर मचान होता है उस प्रकार से लेकर के आप कर सकते हैं। अब बात करते हैं Parwal में जो लतर होता है, जो पत्ता होता है, उसके ऊपर पाउडरी मिल्ड्यू जो होता है वो रोग लग जाता है इसमें। तो वो रोग लगने के बाद जो होता है कि आपका जो इसमें पत्ते देखेंगे वो जो पाउडर जैसा हो करके और दाग धब्बे पत्ते पे आने लगते हैं। तो उसके लिए जो है आप जो होता है कि मैंकोजेब जो होता है दो ग्राम से लेकर ढाई ग्राम प्रति लीटर पानी में डाल करके उसका स्प्रे जो पाउडर फॉर्म में आता है उसका स्प्रे जो होता है पानी में प्रति लीटर पानी में दो से ढाई ग्राम लेकर के इसके ऊपर आप कर सकते हैं, चाहे आपके खेत में है या मचान पर है, तो इस प्रकार से स्प्रे कर सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा वो कमेंट करके ज़रूर हमें बताएं। नेक्स्ट video में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।